Dear student, we have to discuss about the Swedish preschool education for sustainability. हम in terms of the preschool जो है ना, जब हम बात करते हैं तो ये काफ़ी कम्प्लेक्स है, बहुत सारे इश्यूज इससे रिलेटेड हैं और इसके ऊपर जो हमने बात की इश्यूज़ के ऊपर, उसके अंदर जो सबसे बड़ा इशू था टीचिंग प्रैक्टिस का था, उसके ऊपर भी हम बात कर चुके हुए हैं। उसके अलावा जो एक बहुत बड़ा चैलेंज है वो ये है कि आप जिस कॉन्टेक्स्ट के अंदर आप खुद अंडरस्टैंड करते हैं एनवायरनमेंट को और सस्टेनेबिलिटी को, उस कंटेस्ट में अपना रोल, टीचर रोल प्ले करते हुए बच्चों को उसी अंदाज में उनके लर्निंग में भी रोल प्ले करें। अब देखिए, बीइंग अ टीचर, अगर मैं समझता हूँ कि कोई भी टीचर है जो कि ट्रेनिंग ले रहा है यूनिवर्सिटी के अंदर, वो तो अंडरस्टैंड कर सकता है, उसको एस डी जीज़ के बारे में इल्म भी हो सकता है, उसको क्लैरिटी भी हो सकती है, लेकिन इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को जब वो बच्चों में इनकलकेट करेगा, जब वो नॉलेज बच्चों में ट्रांसफ़र करेगा, तो उसमें जो सबसे बड़ा रोल आएगा वो बच्चों की अंडरस्टैंडिंग आएगी कि आप उनको कैसे अंडरस्टैंड कराएंगे, किस तरह उनको इंश्योर करेंगे और फिर किस तरीके से उनको आपने कैसे इनकरेज करना है और इंस्पायर करना है कि जहां वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ जो है उसको अचीव करता है, या उससे रिलेटेड नॉलेज एक्वायर करता है, या उसके सराउंडिंग में जो दुनिया है उसके पैराडाइम में, उसके पैरामीटर्स में उसको देखता है। आप देखें, अगर आप गौर करें तो बुनियादी तौर पर ये एक थ्योरी है, थ्योरी प्रैक्टिस में होने जा रही है। मैं उसके आपको एग्जांपल देना चाहूँगा। हम कहते हैं कि जी हमने बहुत बात की और हमने इसके ऊपर भी डिस्कशन कर ली, हमने कहा जी जो है ना हमने पानी का ज़ाया नहीं करना, हमें ये बात समझ आ गई, अंडरस्टैंडिंग तो आ गई, टीचर को भी पता चल गया, हेल्थ के बारे में भी पता चल गया, एजुकेशन के बारे में भी पता चल गया, एनवायरनमेंट के बारे में भी पता चल गया। अब इसको जब हमने प्रैक्टिस में लेके आना है तो ये एक कॉम्प्लेक्स एस्पेक्ट है, ये आसान फिनोमेना नहीं है। इसका मतलब है कि मैंने S D Gs, sustainable development जो गोल्स हैं, उनको अपनी टीचिंग के ज़रिए बच्चों के अंदर डेली एक्टिविटीज़ में उसको प्रैक्टिस में लाना है।
अगर आप थोड़ी सी बात को अंडरस्टैंड कर गए होंगे तो इसका मतलब है कि उसकी प्रैक्टिस हमने शुरू कहाँ से करनी है? प्री स्कूल से। इसका मतलब ये है कि प्री स्कूल से हमने एजुकेट करना शुरू करना है। पहले एजुकेट करना है, आइडेंटिफाई करना है प्रॉब्लम्स को, और फिर आइडेंटिफाई करने के बाद उसकी प्रैक्टिस करवानी है। अब उसके बहुत सी बातें हम पहले भी कर चुके हुए हैं और उसके बाद हम डिस्कस भी करते रहते हैं। तो ये एक लाज़मी बात है कि जो प्रॉब्लम एक मुल्क का है वो सारे मुल्कों का है। अब यहाँ पे ये नहीं हम कह सकते कि जी जो है ना जो प्रॉब्लम स्वीडन को है वो प्रॉब्लम पाकिस्तान को नहीं है, जो पाकिस्तान को है वो कीनिया को नहीं है, जो कीनिया को है वो ये सब को है। कोई प्रॉब्लम इनके अलहदा अलहदा नहीं है। हाँ, इनके प्लान अलहदा अलहदा हो सकते हैं, क्योंकि जिस बच्चे को आप समझाने जा रहे हैं या जिस बच्चे को आप बताने जा रहे हैं कि जी ये पानी है, ये आलूदगी है, उसके बाद ये इन्वायरमेंटल फैक्टर है, ये हमारे पास पावर्टी का फैक्टर है, ये हेल्थ का फैक्टर है। अब ये फैक्टर जो उसको आप उसको समझाने जा रहे हैं, समझाने के बाद उसको ये बताने जा रहे हैं कि आपने किस तरीके से इंश्योर करना है कि ये आने वाले वक्तों में इसको सस्टेन कैसे करना है, और उसकी उसको प्रैक्टिस करवाना चाह रहे हैं। अगरचे ये कहने में तो बहुत आसान लगता है, खूबसूरत है कि आप बच्चे को बता दें, बच्चे को अवेयरनेस दें, बच्चे को बताएं कि जी आप जो है ना पानी ज़ाया करेंगे तो फ्यूचर में आपको भी पानी नहीं मिल सकता, बच्चे आपके जो आने वाली ऑफ स्प्रिंग्स हैं उनको भी पानी नहीं मिल सकता, इरिगेशन में प्रॉब्लम हो सकता है, आप उसको समझा दें। लेकिन उसको प्रैक्टिस में लाना कि वो बच्चा पानी ज़ाया करने से बच जाए, ज़ाया करना ना ना करे और वो छोड़ दे और वो उसकी हैबिट का हिस्सा बनाना, तो ये बुनियादी तौर पर ये एक चैलेंज है। और ये चैलेंज किसी एक मुल्क के लिए नहीं है, ये चैलेंज कोई स्वीडन के लिए नहीं है, ये तमाम दुनिया के जो चैलेंज मुल्क हैं उन तमाम के लिए ये चैलेंज।